जय श्री गणेशाय नमः। दोस्तों, स्वागत है आप सभी का astrosage यूट्यूब चैनल पर। मैं नेहा राजपूत हर दिन की तरह आप सभी के सामने हाजिर हूं दैनिक राशिफल लेकर। दोस्तों, एक अच्छी जिंदगी बिताने के लिए धन का होना बेहद जरूरी माना जाता है। धन ना केवल हमें अच्छी जिंदगी देता है बल्कि समाज में हमारे मान प्रतिष्ठा को भी बढ़ाने का काम करता है। जिस व्यक्ति के पास धन अधिक होता है समाज में उसकी काफी इज्जत होती है। धन प्राप्ति के लिए लोग क्या कुछ नहीं करते। ऐसे में आज मैं आपको सात ऐसे उपाय बताऊंगी जो रविवार के दिन ही किए जाते हैं, जिससे घर में सुख समृद्धि के साथ साथ धन की बारिश भी हो सकती है। तो अगर आप चाहते हैं कि ये उपाय आप करना चाहते हैं तो हमारे साथ वीडियो के आखिर तक बने रहिएगा। बहुत ही सिंपल रेमेडीज हैं। और आप ही का सवाल था कि पैसों की बहुत बहुत सारे कमेंट में ये सवाल आते हैं कि पैसों से रिलेटेड प्रॉब्लम है लाइफ में, आर्थिक जीवन में है, कर्ज में है, या बहुत सारे ऐसे आप क्वेश्चंस लिखते हैं, आपकी प्रॉब्लम्स का सॉल्यूशन बहुत सारे लोग लिखते हैं। तो मैंने सोचा कि क्यों ना कुछ ऐसा उपाय बताया जाए जिससे बहुत सारे लोगों का लाभ हो सके। तो यही उपाय है जो आप करेंगे, जो वीडियो के आखिर में बताऊंगी, तो बहुत सारी प्रॉब्लम्स आपकी पैसों से रिलेटेड दूर हो जाएंगी। फिलहाल जानिए आज का पंचांग जो आपको स्क्रीन पर भी दिख जाएगा। तारीख है छब्बीस, दिन है रविवार, माह है पौष, पक्ष है कृष्ण। तिथि की बात करें तो है सप्तमी, नक्षत्र है उत्तरा फाल्गुनी। चंद्रदेव रहेंगे सिंह राशि में प्रातः ग्यारह बजकर चौदह मिनट तक। दिशाशूल आज पश्चिम दिशा में है। वहीं चंद्रबल की बात की जाए तो मिथुन, सिंह, तुला, वृश्चिक, कुंभ और मीन राशियों में चंद्रबल देखने को मिलेगा। शुभ मुहूर्त आज दोपहर बारह बजे से शुरू हो जाएगा और बारह बजकर बयालीस मिनट तक है। राहु काल की बात की जाए तो शाम को चार बजकर तेरह मिनट से पांच बजकर इकतीस मिनट तक है। सूर्योदय प्रातः सात बजकर ग्यारह मिनट पे है, तो सूर्यास्त शाम को पांच बजकर इकतीस मिनट पे। ये पूरी पंचांग की जानकारी हो गई। दोस्तों, आज उत्तरा फाल्गुनी नक्षत्र प्रभावी है। वैदिक ज्योतिष के अनुसार उत्तरा फाल्गुनी नक्षत्र का स्वामी सूर्य ग्रह है और नक्षत्र देवता अर्यमा है। आकाशमंडल में उत्तरा फाल्गुनी नक्षत्र का बारहवां स्थान है। उत्तरा फाल्गुनी नक्षत्र के प्रतीक एक चारपाई के पिछले दो पाए हैं जो कि विश्राम और कायाकल्प को दर्शाते हैं, लेकिन यह नक्षत्र पूर्वा फाल्गुनी से थोड़ा कम आरामदेह है। उत्तरा फाल्गुनी नक्षत्र में जन्म लेने वाला व्यक्ति युद्ध विद्या में निपुण, लड़ाकू और साहसी होता है। देश और समाज में अपने रौब वाले व्यक्तित्व के कारण पहचाने जाते हैं। इनमें नेतृत्व के गुण जन्म से ही होते हैं, इसीलिए अपना कार्य करने में खुद ही सक्षम होते हैं। इस नक्षत्र के व्यक्ति दूसरों के इशारों पर चलना बिल्कुल पसंद नहीं करते। ये लोग सिंह की भांति अकेले ही अपना शिकार स्वयं करते हैं। इस नक्षत्र के लोग आत्मनिर्भर, स्वतंत्र और समाज में अपना मार्ग स्वयं बनाने का प्रयास करते हैं। इस नक्षत्र में एक क्रूर और कठोर ऊर्जा हो सकती है, लेकिन यह तीव्र सम्मान और संतुलन प्रदान करती है। उत्तरा फाल्गुनी नक्षत्र दया और मित्रता से संबंधित नक्षत्र है। ये अपने दोस्तों के लिए सदैव तत्पर रहते हैं। मित्रों की सहायता करने और उनसे सहायता लेने में कभी भी संकोच नहीं करते हैं। इस नक्षत्र के लोग दोस्तों को बहुत महत्व देते हैं। उत्तरा फाल्गुनी जातक आर्थिक रूप से सामर्थ्यवान होते हैं। दृढ़ विश्वास और लगन के साथ अपने लक्ष्य को हासिल करने के लिए उत्सुक रहते हैं। भविष्य की योजना बनाने और रणनीति तैयार करने में इनका जवाब नहीं होता है और अपने इसी गुण के कारण अगर ये राजनीति में जाते हैं तो इन्हें सफलता मिल सकती है।
इस नक्षत्र के जातक की वाणी प्रभावशाली और ज्ञानयुक्त होती है। इनको हमेशा सत्यनिष्ठ और सादगीपूर्ण जीवन जीने में आनंद मिलता है। दूसरों की भलाई के लिए हमेशा अपने धन, वैभव और अधिकार का प्रयोग करने से भी नहीं चूकते हैं। तो ऐसे होते हैं उत्तरा फाल्गुनी नक्षत्र के जातक। अब जानिए अपना राशिफल जो कि चंद्र राशि पर आधारित है और वीडियो के आखिर में रविवार के दिन कौन से वो उपाय कर सकते हैं जिससे आपको जो है आप के घर में पैसों की प्रॉब्लम नहीं होगी, ये आपको हम बताएंगे। तो वीडियो के आखिर तक बने रहिएगा। और साथ ही जो लोग और भी अपने निजी जीवन की समस्याएं कमेंट बॉक्स में लिख रहे हैं तो आपके लिए ये जवाब है मेरा कि आप जो है हमसे जुड़ के astrosage वार्ता के जरिए बात कर सकते हैं। वहां बहुत सारे आपको जो है पैनल पर ज्योतिषी हैं जो आपकी समस्या का समाधान इंस्टेंटली दे देंगे आपको। और आप किसी भी भाषा में क्यों ना बोलते हो, किसी भी पद्धति में क्यों ना जानकारी चाहिए हो, हर भाषा हर पद्धति के जानकार ज्योतिषी पैनल पर मौजूद है। और वो astrosage वार्ता का लिंक कहाँ है, वो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। तो बस आपको वहां क्लिक करने की देरी है, किसी भी समय क्लिक कर सकते हैं अपने निजी जीवन की समस्याओं के समाधान के लिए। बाकी जेनरिक सवालों के लिए आप लिख दीजिए उसे कमेंट बॉक्स में। जैसे आज मैंने शामिल किया, हर दिन करती हूँ, वैसे ही आने वाले वीडियोस में आपके सवालों को शामिल करके उसका जवाब दूंगी। और वीडियो को देखना चाहते हैं, हर रोज पाना चाहते हैं, तो उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन का बटन प्रेस कर दीजिए। ऑटोमेटिकली आपको पांच बजे नोटिफिकेशन मिल जाएगा और आप आसानी से मेरे साथ जुड़ जाइएगा। तो चलिए, चंद्र राशि पर आधारित है आपका राशिफल, मून साइन बेस्ड है। शुरुआत करते हैं मेष के साथ। क्षणिक गुस्सा विवाद और दुर्भावना की वजह बन सकता है। आज के दिन आपको अपने उन दोस्तों से बचकर रहने की जरूरत है जो आपसे उधार मांगते हैं और फिर उसे लौटाते नहीं हैं। परिवार के सदस्यों की जरूरतों को तरजीह दें, उनके सुख दुख के भागीदार बने ताकि उन्हें महसूस हो कि आप वाकई उनका ख्याल रखते हैं। जो लोग प्रेम के संगीत में डूबे हुए हैं वही इसकी स्वर लहरियों का आनंद ले सकते हैं। आज के दिन आप भी उस संगीत को सुन सकेंगे जो दुनिया के सभी गीतों को भुला देता है। आज आप नए विचारों से परिपूर्ण रहेंगे और आप जिन कामों को करने के लिए चुनेंगे वे आपको उम्मीद से ज्यादा फायदा देंगे। दोस्तों, आंखें दिल की बातें बयां कर देती हैं। आज का दिन अपने जीवन साथी के साथ इसी भाषा में बात करने के लिए है। यात्रा पर आज आप जा सकते हैं और वहां आपकी किसी इंसान से मुलाकात होगी जो काफी हसीन रहेगी, अच्छा अनुभव कराएगी। शुभ अंक है चार, शुभ रंग है भूरा और सलेटी और उपाय के तौर पर बहते जल में नारियल प्रवाहित कर दे, स्वास्थ्य बना रहेगा। भाग्य स्टार के तौर पर मैं आपको दूंगी पांच में से साढ़े तीन स्टार। अब बारी जो है वृषभ राशि के जातकों की। खुद को परिष्कृत करने की कोशिश कई तरीकों से अपना असर दिखाएगी। आप खुद को बेहतर और आत्मविश्वास से भरा हुआ महसूस करेंगे। लंबे समय से अटके मुआवजे और कर्ज आदि आखिरकार आपको मिल जाएंगे। वहीं मुश्किल दौर में आपके जिन रिश्तेदारों ने मदद की है उनके लिए अपनी कृतज्ञता को व्यक्त करें। आपका ये छोटा सा काम उनके उत्साह को बढ़ाएगा। कृतज्ञता जीवन की सुगंध को फैलाती है और एहसान फरामोशी से तार तार कर देती है। आज अचानक किसी से रोमांटिक मुलाकात हो सकती है। वहीं कुछ लोगों के लिए आकस्मिक यात्रा भागदौड़ भरी और तनावपूर्ण रहेगी।
कुछ पुराने दोस्त आपके साथ जीवन साथी के पुराने यादगार किस्से लेकर आ सकते हैं। किसी दोस्त की सहायता करके आज आप अच्छा महसूस भी कर सकते हैं। शुभ अंक है आपके लिए चार, शुभ रंग है भूरा और सलेटी और उपाय के तौर पर शिव जी की पूजा करें, स्वास्थ्य अच्छा रहेगा। भाग्य स्टार के तौर पर आपको मिलते हैं पांच में से साढ़े तीन स्टार। अब बारी मिथुन राशि के जातकों की। असुरक्षा या दुविधा के चलते आप असमंजस में फंस सकते हैं। वहीं अतिरिक्त आय के लिए अपने सृजनात्मक विचारों का सहारा लें। शाम को रसोई के लिए जरूरी चीजों की खरीदारी आपको व्यस्त रखेगी। वहीं मोहब्बत के मोर्चे पर आज आपकी तूती बोलेगी, क्योंकि आपका महबूब आपकी रसिक कल्पनाओं को अमली जामा पहनाने के लिए तैयार है। मुमकिन है कि आपके अतीत से जुड़ा कोई शख्स आज आपसे संपर्क करेगा और उस दिन को यादगार बना देगा। वैवाहिक जीवन के दृष्टिकोण से देखें तो चीजें आपके पक्ष में जाती हुई नजर आ रही हैं। आज आप सबसे दूर जाने के बारे में सोच सकते हैं। आज मन में संन्यास लेने की भावना प्रबल रहेगी। शुभ अंक जान लेते हैं, वो है आपके लिए दो, शुभ रंग है सिल्वर और सफेद और उपाय के तौर पर तांबे या सोने के पात्र में जल पिए। जो लोग सोने में सक्षम है सोने में पी सकते हैं और बाकी तांबा तो हर किसी के घर में होता है, तो तांबे के पात्रों से जल पिए, पारिवारिक जीवन अच्छा रहेगा। भाग्य स्टार के तौर पर मैं आपको दूंगी पांच में से साढ़े तीन स्टार। अब बारी है कर्क राशि के जातकों की। शारीरिक लाभ के लिए विशेषकर मानसिक तौर पर मजबूती हासिल करने के लिए ध्यान और योग का आश्रय लें। अनचाहा कोई मेहमान आज आपके घर आ सकता है, जिसके आने से आपको घर के उन सामानों पर भी खर्चा करना पड़ सकता है जिनको आपने अगले महीने पर टाला हुआ था या बाद के लिए टाला था। अगर आपके मन में तनाव है तो किसी नजदीकी रिश्तेदार या दोस्त से बात करें, इससे आपके दिल का बोझ हल्का हो जाएगा। आपको आज ही आपके लव पार्टनर को दिल की बात बताने की जरूरत है, क्योंकि कल बहुत देर हो जाएगी। अगर आज यात्रा करते हैं तो सभी डॉक्यूमेंट्स अपने साथ रखिएगा। फैमिली टेंशन के कारण आज आपका वैवाहिक जीवन भी प्रभावित रहेगा। वहीं आज आपके जोशीले अंदाज से आपके सहकर्मी आपसे काफी आकर्षित हो सकते हैं। शुभ अंक है आपके लिए पांच, शुभ रंग है हरा और फिरोजी और उपाय के तौर पर स्नान करने के बाद सफेद चंदन का तिलक मस्तक पर करें, आर्थिक पक्ष अच्छा रहेगा। भाग्य स्टार के तौर पर मैं आपको दूंगी पांच में से चार स्टार। अब बारी सिंह राशि के जातकों की। जिंदगी की ओर एक उदार रवैया अपनाएं। अपने हालात की शिकायत करने और उसे लेकर दुखी होने से कुछ हासिल नहीं होने वाला। यह ज्यादा मांगने वाली सोच जीवन की सुगंध को खत्म कर देती है और संतोषी जीवन की आशा का गला घोंट देती है। अचानक आए खर्चे आर्थिक बोझ बढ़ा सकते हैं। वहीं दोस्तों के साथ घूमना फिरना मजेदार रहेगा, लेकिन ज्यादा पैसे खर्च ना करें, नहीं तो आप जेब खाली करके घर पहुंचेंगे। मोहब्बत के मोर्चे पर आज आपकी तूती बोलेगी, क्योंकि आपका महबूब आपकी रसिक कल्पनाओं को अमली जामा पहनाने के लिए तैयार है। खाली समय का सदुपयोग होना चाहिए, लेकिन आप आज इस समय का दुरुपयोग करेंगे और इस वजह से आपका मूड भी खराब होगा। आप दुनिया में खुद को सबसे रईस महसूस करेंगे, क्योंकि आपके जीवन साथी का व्यवहार आपको ऐसा महसूस कराएगा। वाहन चलाते वक्त आज थोड़ा सा सावधान रहिएगा, किसी व्यक्ति की लापरवाही की वजह आपको बहुत जो है नुकसान उठाना पड़ सकता है उसकी वजह से। शुभ अंक है आपके लिए तीन, शुभ रंग है केसरिया और पीला और उपाय के तौर पर आज गायत्री मंत्र और गायत्री चालीसा पढ़िए, आर्थिक स्थिति अच्छी रहेगी। भाग्य स्टार के तौर पर मैं आपको दूंगी पांच में से साढ़े तीन स्टार। अब बारी कन्या राशि के जातकों की। दिन फायदेमंद साबित होगा और आप किसी पुरानी बीमारी में काफी आराम महसूस करेंगे। आर्थिक तौर पर बेहतरी के चलते आपके लिए जरूरी चीजें खरीदना आसान होगा। आज के दिन बिना कुछ खास किए आप आसानी से लोगों का ध्यान अपनी ओर आकर्षित करने में कामयाब रहेंगे।
आपका लव पार्टनर आज कुछ खिजा हुआ महसूस कर सकता है, जो आपके दिमाग पर दबाव और बढ़ा देगा। कारोबारी आज कारोबार से ज्यादा अपने परिवार के लोगों के बीच समय बिताना पसंद करेंगे। इससे आपके परिवार में सामंजस्य बनेगा। जीवन साथी का बिगड़ता स्वास्थ्य आपके लिए परेशानी का सबब बन सकता है। जीवन का आनंद अपने लोगों को साथ लेकर चलने में है, ये बात आप आज स्पष्टता से समझ सकते हैं। शुभ अंक है आपके लिए आज दो, शुभ रंग है सिल्वर और सफेद। और उपाय के तौर पर गणेश जी के मंदिर में मूंग के लड्डुओं का भोग लगाएं और बच्चों को बांटें, इससे लव लाइफ अच्छी रहेगी। भाग्य स्टार के तौर पर मैं आपको दूंगी पांच में से साढ़े तीन स्टार। अब बारी है तुला राशि के जातकों की। आपका विनम्र स्वभाव आज सराहा जाएगा। कई लोग आपकी खासी तारीफ कर सकते हैं। वहीं जिन लोगों ने किसी रिश्तेदार से पैसे उधार लिए थे उनको आज वो उधार किसी भी हालत में वापस करना पड़ सकता है। आपके आकर्षण और व्यक्तित्व के जरिए आपको कुछ नए दोस्त मिलेंगे। वहीं प्यार की ताकत आपको प्यार करने की वजह देती है। आज आपके करीबी लोग आपके करीब आने की कोशिश करेंगे, लेकिन आपके मन को शांत बनाए रखने के लिए आप एकांत में टाइम बिताना पसंद करेंगे। अगर आप कोशिश करें तो आप अपने जीवन साथी के साथ अपने जीवन का सबसे अच्छा दिन आज गुजार सकते हैं। आज बच्चों के साथ समय बिताकर आप सुकून भरे पल जी सकते हैं। शुभ अंक जान लेते हैं, वो है आपके लिए चार, शुभ रंग है भूरा और सलेटी। और उपाय के तौर पर आज किसी गरीब को एक वक्त का भोजन कराएं, आर्थिक स्थिति सुधरेगी। भाग्य स्टार के तौर पर मैं आपको दूंगी पांच में से साढ़े तीन स्टार। अब बारी वृश्चिक राशि के जातकों की। रक्तचाप के मरीजों को खास ख्याल रखने और दवा दारू करने की जरूरत है। साथ ही उन्हें कोलेस्ट्रॉल को काबू में रखने की भी कोशिश करनी चाहिए। ऐसा करना आगे काफी लाभदायक सिद्ध होगा। अपने जीवन साथी के साथ मिलकर आज आप भविष्य के लिए कोई आर्थिक योजना बना सकते हैं और उम्मीद है कि योजना सफल भी होगी। घर में रस्म रिवाज आदि होगा। आपके प्यार के रिश्ते में एक जादुई एहसास छा रहा है, इसकी खूबसूरती महसूस करें। बिना किसी को अवगत कराए आज आपके घर में किसी दूर के रिश्तेदार की एंट्री हो सकती है, जिसके कारण आपका समय खराब हो सकता है। आपको अपने जीवन साथी की ओर से खास तोहफा मिल सकता है। बेहतर भविष्य की योजना बनाना कभी बुरा नहीं होता। आज के दिन का अच्छा प्रयोग आप उज्जवल भविष्य की योजना बनाने के लिए कर सकते हैं, फ्यूचर प्लानिंग के लिए। शुभ अंक है छह, शुभ रंग है पारदर्शी और गुलाबी। और उपाय के तौर पर आज वाणी का दुरुपयोग करने से बचने के लिए हरी मूंग का खाने में प्रयोग किया करें। आप ऐसे भी अगर करते हैं हरी मूंग का खाने में, तो जो भी आप गलत शब्द बोलते हैं, गलत वर्ड्स बोलते हैं, उस पर कंट्रोल आ जाएगा। भाग्य स्टार के तौर पर मैं आपको दूंगी पांच में से साढ़े तीन स्टार। अब बारी है धनु राशि के जातकों की। आज का दिन ऐसे काम करने के लिए बेहतरीन है जिन्हें करके आप खुद के बारे में अच्छा महसूस करते हैं। आपके पास आज पैसा पर्याप्त मात्रा में होगा, इसके साथ ही मन में शांति भी होगी। शाम को दोस्तों के साथ घूमे फिरें, क्योंकि यह आपके लिए इस वक्त बहुत जरूरी है। प्रेमी को आज आपकी कोई बात चुभ सकती है, वो आपसे रूठे इससे पहले ही अपनी गलती का एहसास कर लें और उन्हें मना लें। व्यस्त दिनचर्या के बावजूद भी आज आप अपने लिए समय निकाल पाने में सक्षम होंगे। वहीं खाली वक्त में आज कुछ रचनात्मक कर सकते हैं। रोमानी गाने, महकती मोमबत्तियां, लजीज खाना और पेय, ये दिन जो है आपके और आपके जीवन साथी के लिए ही बना है। आज आपका मन धार्मिक कार्यों में रमेगा, जिससे आपको मानसिक शांति का अनुभव होगा। शुभ अंक जान लेते हैं, वो है आपके लिए तीन, शुभ रंग है केसरिया और पीला। और उपाय के तौर पर आज के दिन गरीब छात्रों की पढ़ाई में सहायता करें, बुध ग्रह प्रसन्न होगा और प्रेम संबंध अच्छे रहेंगे। भाग्य स्टार के तौर पर मैं आपको दूंगी पांच में से साढ़े तीन स्टार। अब बारी है मकर राशि के जातकों की आज के दिन ऐसी चीजों पर काम करने की जरूरत है जो आपकी सेहत में सुधार ला सकती हैं। अपने खर्चों पर काबू रखें और आज हाथ खोलकर व्यय करने से बचें। दोस्तों और परिवार के साथ मजेदार समय बीतेगा। वहीं शाम के लिए कोई खास योजना बनाएं और कोशिश करें कि ज्यादा से ज्यादा रोमानी हो। इस राशि के बच्चे आज खेल कूद में दिन बिता सकते हैं। वहीं माता पिता को उन पर ध्यान देने की जरूरत है क्योंकि चोट लगने की भी संभावना है। आज का दिन शादीशुदा जिंदगी के में सबसे खास दिनों में से एक रहेगा। अगर आज कुछ ज्यादा करने के लिए नहीं है तो आज आप कुछ बुक्स पढ़ सकते हैं या कुछ नई चीज कर सकते हैं। ये अच्छा विकल्प होगा और आपके ज्ञान में भी बढ़ोतरी होगी क्योंकि आपको खाली वक्त मिलने वाला है। शुभ अंक है तीन, शुभ रंग है केसरिया और पीला और उपाय के तौर पर आज ज्ञानी, विद्वान या न्यायकर्ता लोगों का सम्मान करें। भाग्य स्टार के तौर पर मैं आपको दूंगी पांच में से चार स्टार। अब बारी कुंभ राशि के जातकों की। आपका उदार स्वभाव आज आपके लिए कई खुशनुमा पल लेकर आएगा। आज आपको समझ आ सकता है कि धन को बिना सोच विचारे खर्च करना आपको कितना नुकसान पहुंचा सकता है। अगर बातचीत और चर्चा आपके मुताबिक ना हो तो आप नाराजगी में कड़वी बातें कह सकते हैं जिन्हें लेकर बाद में आपको पछताना पड़ सकता है। इसीलिए भली बात ही सोचकर ही बोलें। संभव है आज आप अपने लव पार्टनर को टॉफी या चॉकलेट वगैरह दें। अगर आप खरीदारी पर जाएं तो जरूरत से ज्यादा जेब ढीली करने से बचें। आपका जीवन साथी आज आपके लिए कुछ खास करने वाला है। आज के दिन आप जो है एकांत में समय बिताना पसंद करेंगे और आपके लिए आपके पास इसके लिए बहुत टाइम भी होगा कि आप अकेले क्वालिटी टाइम बिताइए या खुद ही चीजों का एनालाइज कीजिए कि आपने बीते समय में क्या किया, आने वाले समय में क्या करना है। तो इसके लिए प्रॉपर टाइम आपको मिलने वाला है आज। शुभ अंक है एक, शुभ रंग है नारंगी और सुनहरा और उपाय के तौर पर आज पेड़ पौधों की देखभाल कीजिए, पारिवारिक खुशियां बढ़ेंगी। भाग्य स्टार के तौर पर मैं आपको दूंगी पांच में से साढ़े तीन स्टार। अब बारी है सबसे आखिरी में मीन राशि के जातकों की। बहुत ज्यादा तनाव और चिंता करने की आदत सेहत को नुकसान पहुंचा सकती है। रुका हुआ धन मिलेगा और आर्थिक हालात में सुधार आएगा। रिश्तेदारों और दोस्तों से अचानक उपहार मिलेगा। वहीं दिन को खास बनाने के लिए स्नेह और उदारता के छोटे छोटे तोहफे लोगों को दें। आपने बीते दिनों कार्यक्षेत्र में कई काम अधूरे छोड़े हैं जिसका भुगतान आज आपको करना पड़ सकता है। आज आपका खाली वक्त भी ऑफिस के काम में को करने में ही लगेगा। आपका जीवन साथी बिना जाने आज कुछ ऐसा कर सकता है जिसे आप कभी भुला नहीं पाएंगे। आज आप अपने किसी दोस्त की वजह से किसी बड़ी मुश्किल में फंसने से बच सकते हैं, तो उनके प्रति अपनी कृतज्ञता भी व्यक्त करें। शुभ अंक है सात, शुभ रंग है क्रीम और सफेद और उपाय के तौर पर विष्णु या दुर्गा जी के मंदिर में कांसे के बर्तन का दान करें, स्वास्थ्य बना रहेगा। भाग्य स्टार के तौर पर मैं आपको दूंगी पांच में से साढ़े तीन स्टार। तो अभी तक तो जाना कि दिन कैसा बीतेगा सभी बारह राशि के जातकों के लिए। अब बारी आपके सवाल का जवाब देने की कि धन और समृद्धि के लिए क्या उपाय करने हैं। तो आज का दिन संडे है, सूर्य देवता की पूजा करते हैं तो पैसों के मामले में आज का दिन बहुत अच्छा है। सबसे पहला उपाय है कि भगवान सूर्य को अर्घ दीजिए। यदि आप रविवार के दिन भगवान सूर्य को अर्घ देने से पहले जल के लोटे में थोड़ा सिंदूर और तिल डालकर ओम सूर्य देवाय नमः का जाप करते हुए अर्घ दें तो इससे माता लक्ष्मी की विशेष कृपा दृष्टि आप पर बन सकती है। दूसरा, रविवार को पीपल के वृक्ष में दिया जलाना चाहिए। संध्या काल पर पीपल के वृक्ष के नीचे चौमुखी दीपक जलाते हैं तो घर की आर्थिक स्थिति सुधर सकती है। तीसरा उपाय, रविवार के दिन परिवार के सभी सदस्य यदि एक साथ मिलकर मंदिर में दीप जो है प्रज्वलित करके पूजा करें तो इससे गणपति बप्पा प्रसन्न होते हैं और उनकी प्रसन्नता से मां लक्ष्मी प्रसन्न होकर भक्तों की आर्थिक स्थिति को बेहतर बना देती हैं। चौथा उपाय क्या है?
मान्यताओं के अनुसार पानी में मां लक्ष्मी का वास होता है। ऐसे में यदि आप रविवार के दिन नदी या तालाब में रहने वाली मछलियों को भोजन कराएं तो मां लक्ष्मी की कृपा दृष्टि आप पर बनी रह सकती है। पांचवा उपाय, धर्म के अनुसार रविवार का दिन भगवान सूर्य का दिन माना जाता है। यदि आप रविवार के दिन शुद्ध मन से भगवान आदित्य की पूजा अर्चना, उनके मंत्रों का उच्चारण करते हुए करें तो घर में सुख समृद्धि के साथ धन की बारिश भी हो सकती है। छठा उपाय, यदि आप रविवार के दिन घर की साफ सफाई जो है पुरानी झाड़ू के बजाय नए झाड़ू से करें या उस दिन नई झाड़ू खरीदे तो घर में मां लक्ष्मी धन की बारिश करवा सकती है। सातवां उपाय, हिंदू धर्म में गाय को मां लक्ष्मी का रूप माना जाता है। मान्यताओं के अनुसार गाय में तैंतीस करोड़ देवी देवताओं का वास माना जाता है। ऐसे में आप रविवार के दिन गाय को घी लगी हुई रोटी खिलाएं तो सभी देवी देवताओं की कृपा आपके ऊपर बनी रह सकती है। तो ये कुछ ऐसे सिंपल सिंपल उपाय हैं जो आप रविवार के दिन कर सकते हैं। और आपका सवाल जो था कि पैसों से रिलेटेड प्रॉब्लम को कैसे दूर करें, तो ये आप उपाय करके देखिए। आपको थोड़ा मतलब पंद्रह दिन बीस दिन आप एक महीने तक ये उपाय कीजिए, आपकी लाइफ में एक अलग सा चेंज आपको दिखाई देगा। और अगर दिखाई देता है तो जरूर नीचे कमेंट बॉक्स में लिख के बताइए हमें कि आपको पे कैसा इसका असर रहा। बाकी अगर आपके निजी जीवन में कोई और समस्या है, किसी और किसी ग्रह से या कोई और रिलेटेड आपकी प्रॉब्लम है, तो आप बात करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में astrosage वार्ता का लिंक दिया है, वहां क्लिक करके आप हमसे कभी भी बात कर सकते हैं किसी भी समय। और astrosage वार्ता पर हर पद्धति, हर भाषा के जानकार ज्योतिषी मौजूद हैं और वहां आप किसी भी समय जो है लिंक पर क्लिक करके हमसे बात कर सकते हैं। समय की कोई पाबंदी नहीं है। बाकी अगर कोई जेनरिक सवाल है ऐसा ही जैसा आप अपने आज पूछा था, तो वैसे ही सवालों को आप लिख दीजिए कमेंट बॉक्स में। मैं हर दिन आती हूँ शाम को पांच बजे आपके लिए दैनिक राशिफल का वीडियो लेकर, उस वीडियो में आपके सवाल का जवाब दूंगी। और वीडियो को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन का बटन प्रेस कर दीजिए, वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहेगा। आपका बहुत सारा प्यार, सपोर्ट साथ मिल रहा है, उसके लिए तहे दिल से शुक्रिया अदा। ऐसे ही अपना प्यार बनाए रखिएगा। जाने से पहले जिन लोगों का जन्मदिन है, एनिवर्सरी है, कोई खास दिन है, उनको आज के दिन की ढेर सारी शुभकामनाएं। मिलते हैं कल, तब तक हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, किसी का दिल मत दुखाइए और देखते रहिए astrosage टीवी। नमस्कार।
For regular updates, follow our Instagram page right now.